वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram channel ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों 780 पेजेस का ये जो पीडीएफ है जिसको हम लोग कवर अप कर रहे हैं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस पूरे पीडीएफ में। अभी हमने स्टार्ट करा है इंडियन ज्योग्राफी को, बट इसमें सारे ही सब्जेक्ट कंबाइंड हैं और इतना पीडीएफ पढ़ने के बाद आपको कुछ और पढ़ने की कहीं भी ज़रूरत नहीं है। This will be more than sufficient for any exam, चाहे वो आरओ का एग्जाम हो, चाहे पीसीएस का, चाहे बीईओ का या कोई भी दूसरा, ठीक है। सो अगर आप चाहते हैं इस पीडीएफ को परचेज करना तो इसके लिए आप study for civil services के जो ऑफिशियल नंबर्स हैं उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। नंबर्स आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, ठीक है। वहाँ पर जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के, वहाँ पर नंबर जो दिए हुए हैं उन नंबर्स पर कॉल करके आप study for civil services से बात कर सकते हैं और उनसे इस पीडीएफ को डिमांड कर सकते हैं, ठीक है। सो, अब जो है स्टार्ट करते हैं आज के अपने सेशन को। अभी जो हमने लास्ट जो हमारा वीडियो था कल वाला, उसमें हमने बात करी थी इंडिया में जो वाटर वे हैं उसके बारे में, तो उसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और एक एक करके सारे पॉइंट्स को यहाँ पर कवर अप करते हुए चलेंगे। पहला यहाँ पर पॉइंट है कि भारत में तेरह प्रमुख और 200 छोटे और मध्यम अधिसूचित बंदरगाह हैं। मतलब मेनली जो एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा वो आपसे पूछा जाएगा कि थर्टीन जो मेजर पोर्ट हैं ये कौन कौन से हैं, ठीक है। अब जो छोटे बंदरगाह हैं ये अगर राज्यवार हम बात करें तो गुजरात में कितने हैं, बयालीस, महाराष्ट्र में आपके अड़तालीस, गोवा की बात करें तो गोवा में पाँच हैं, कर्नाटक में दस हैं, केरल में सत्रह, तमिलनाडु में पंद्रह, आंध्र प्रदेश में बारह, उड़ीसा में तेरह, पश्चिम बंगाल में एक, दमन और दीव की बात करें तो यहाँ पर दो, लक्षद्वीप की बात करें दस और पुडुचेरी की बात करें तो दो, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की बात करें तो तेईस। अब यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा है वो कहाँ पर है आपके महाराष्ट्र में, उसके बाद नंबर आता है आपका किसका, गुजरात का, ठीक है। तो ये एग्जैक्टली आपको याद रखना है। और थर्ड नंबर पर अगर आप याद रखना चाहें तो आप अंडमान निकोबार द्वीप समूह को याद रख सकते हैं। तो मतलब महाराष्ट्र, गुजरात और अंडमान, यहाँ पर जो छोटे और मध्यम आकार के जो बंदरगाह हैं ये एक क्रमबद्ध है, मतलब कि सबसे ज़्यादा कहाँ महाराष्ट्र में, उसके बाद गुजरात में और उसके बाद आपके अंडमान में। इस पॉइंट को याद रखिएगा। अच्छा, कोलकाता बंदरगाह की बात करें तो देश का एकमात्र नदी क्षेत्रीय प्रमुख बंदरगाह है, इस पॉइंट को याद रखिएगा, एग्जामिनेशन में इस पर क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो भारत के जो प्रथम प्रधानमंत्री थे पंडित नेहरू, इन्होंने उड़ीसा में बंगाल की खाड़ी के पूर्वी तट पर महानदी के संगम के पास वर्ष उन्नीस सौ बासठ में पारादीप बंदरगाह का शिलान्यास किया। तो एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है कि इसमें से कौन सा बंदरगाह है जिसका शिलान्यास पंडित नेहरू ने किया था, तो याद रखना है कि कौन सा है आपका जो पारादीप का है, कौन से ईयर में किया, 1962 में।
आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा जिसमें स्टडी मटेरियल रहेगा, टेस्ट सीरीज़ रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। Eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप 7523864455 इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
ठीक है, अब यहाँ पर अगर आगे बात करें तो यहाँ से मुख्यतः जापान को लौह अयस्क का निर्यात किया जाता है। ये पॉइंट आपको और यहाँ पर याद रखना है। इसके बाद अगले पॉइंट की बात करें तो भारत में मई 1974 में न्यू मैंगलोर बंदरगाह को नौवें बंदरगाह के रूप में घोषित किया गया था और औपचारिक रूप से वर्ष 1975 में इसका उद्घाटन किया गया। मंगलौर बंदरगाह ये कर्नाटक में लोकेटेड है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह, जिसको नेहवा शेवा पत्तन भी बोला जाता है, ये 1980 के मध्य निर्मित और 1989 में प्रयोग में ये मतलब इसको प्रयोग में लाया जा लाया जा सका था, ठीक है। सो ये जो बंदरगाह है, इस बंदरगाह ने विश्व स्तरीय अंतर्राष्ट्रीय कंटेनरी के रखरखाव, मतलब जो कंटेनर है उसके रखरखाव वाले बंदरगाह के रूप में अपनी पहचान बनाई है। इस बंदरगाह का निर्माण मुंबई बंदरगाह के दबाव को कम करने के लिए किया गया है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, यह है आपका मुंबई बंदरगाह, जो कि पूर्ण रूप से एकीकृत बहुप्रयोजन बंदरगाह है, जहां कंटेनर, शुष्क, तरल और अन्य बड़ी मात्रा में जो थोक कार्गो है उसकी आवाजाही होती है। मुंबई पश्चिमी तट पर स्थित एक प्राकृतिक पोताश्रय और देश का सबसे बड़ा पत्तन है। तो मुंबई के बारे में ये चीज़ याद रखनी है। पहली बात तो ये कृत्रिम नहीं है, आर्टिफिशियल नहीं है, इसको मतलब प्रकृति, ये नेचुरल ये पोर्ट है और ये जो है इंडिया का सबसे बड़ा पोर्ट है। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। अगला पॉइंट यहाँ पर है कि मुंबई बंदरगाह पर तीन नौका घाट हैं, जिनके नाम क्या हैं, एक का प्रिंस है, एक का विक्टोरिया और तीसरे का है आपका इंदिरा घाट, ये भी याद रखना है। अगले पॉइंट की बात करें तो कांदला बंदरगाह, ये कच्छ की खाड़ी के शीर्ष पर भुज, गुजरात से लगभग 48 किलोमीटर की डिस्टेंस पर गुजरात में लोकेटेड है। इसके बाद मुर्मुगाओ पत्तन की बात करें तो ये आपका जुआरी नदी के मुहाने पर गोवा राज्य में लोकेटेड है और ये एक आपका निर्यात प्रधान पोर्ट है, जहां से देश से निर्यात की जाने वाली कुल लौह अयस्क का तकरीबन 40 परसेंट भाग जो है वो निर्यात किया जाता है। विशाखापट्टनम पोर्ट की बात करें तो आंध्र प्रदेश में स्थित भारत का सबसे गहरा पत्तन यही है, ठीक है। तो विशाखापट्टनम के बारे में आपको ये चीज़ याद रखनी है कि सबसे गहरा पोर्ट है ये। दूसरी बात, ये एक नेचुरल पोर्ट है।
इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें मछलीपट्टनम बंदरगाह की, तो ये आंध्र प्रदेश में लोकेटेड है। चेन्नई तमिलनाडु में अवस्थित भारत का दूसरा सबसे बड़ा बंदरगाह है। पहला तो आपने अभी देखा मुंबई है, दूसरा जो है वो कौन सा है आपका चेन्नई, और ये जो है एक कृत्रिम बंदरगाह है। इसके बाद एन्नौर की बात करें तो ये देश का पहला निगमित बंदरगाह है, यानी कि रेगुलेटेड है। अब इसमें आगे हम देखें अगला पॉइंट, तो भारत के पूर्वी तट पर स्थित तूतीकोरिन बंदरगाह जो है ये तमिलनाडु राज्य में लोकेटेड है। इसके बाद नेक्स्ट है आपका अलेपी बंदरगाह, ये जो है वो केरल राज्य में लोकेटेड है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि भारत में पांच तरल प्राकृतिक गैस एलएनजी यानी कि लिक्विफाइड नेचुरल गैस टर्मिनल, ये कौन कौन से हैं? ये आपका दहेज गुजरात का, हजीरा गुजरात का, कोच्चि केरल, दाभोल महाराष्ट्र, पारादीप उड़ीसा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करें पोत प्रगाण या फिर शिपयार्ड की, तो ये वो स्थल होता है जहाँ पर जहाज़ों का निर्माण, उनका मरम्मत कार्य, ये दोनों किए जाते हैं। और इस सेंस में अगर हम देखें तो कोचीन या फिर कोच्चि शिपयार्ड जो है ये भारत का सबसे बड़ा पोत प्रांगण है, यानी कि शिपयार्ड है। 1972 में इसे भारत सरकार के एक पूर्ण स्वामित्व कंपनी के रूप में निर्मित किया गया है। अगले पॉइंट की बात करें तो भारत का सबसे बड़ा जहाज तोड़ने का जो यार्ड है ये अलंग में लोकेटेड है। अलंग गुजरात राज्य के भावनगर जिले में पड़ता है। अगले पॉइंट की बात करें मुंद्रा पत्तन, ये गुजरात राज्य में स्थित है। नेक्स्ट पॉइंट है कि भारत में दमन, जंजीरा और रत्नागिरी, इसकी अवस्थिति जो है कहाँ पर है? वेस्टर्न घाट में है। इसके बाद अगले पॉइंट की बात करें, ये आपका मुंद्रा पत्तन, ये गुजरात राज्य में लोकेटेड है, इसको भी हमने देखा ही है। इसके बाद कराईकल जो कि पुदुचेरी में का हिस्सा है, अब ये जो है आपका भारत के पूर्वी तट पर लोकेटेड है। ज्वार भाटा महान सागरों की एक महत्वपूर्ण घटना होती है जिसने जिसका मानव तथा पर्यावरण के घटकों पर प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष प्रभाव पड़ता है। मत्स्य उद्योग, जहाज़ों को अभिष्ट स्थान पर पहुंचने, विद्युत उत्पादन आदि में ज्वारीय तरंगों का यूज़ किया जा रहा है। कांडला और डायमंड हार्बर ये ज्वारीय बंदरगाह हैं। इसके बाद नेक्स्ट हम पॉइंट की बात करें तो खुला सागरीय बंदरगाह उसे कहते हैं जहां जलीय पोत तट से दूर खुले सागर में ही लंगर डालते हैं। भारत में इस प्रकार का पत्तन कौन सा है? चेन्नई का है, जो कि एक कैसा है आपका कृत्रिम बंदरगाह है, जहां तट से दूर समुंदर समुंदर में जो है जहाज घाटों का निर्माण किया गया है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करें बाहा पत्तन, ये वो पत्तन होता है जो गहरे जलीय भाग में स्थित तथा मुख्य पत्तन का एक सहायक पत्तन होता है। अगला पॉइंट है कि कोलकाता से लगभग 90 किलोमीटर की दूरी पर स्थित हल्दिया बंदरगाह ये बाहा पत्तन का एक अभिष्ट उदाहरण है। अगले पॉइंट की बात करें तो भारतीय नौवहन निगम एस सी जे, इसकी स्थापना जो है 1961 में की गई थी, इस पॉइंट को याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें सेतु समुद्रम परियोजना, ये भारत और श्रीलंका के बीच में पाक जलडमरू मध्य और मन्नार की खाड़ी को जोड़ने का एक जोड़ने के लिए एक मतलब योजना है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो भारत में कुल पाँच राष्ट्रीय जलमार्ग अस्तित्व में है, जिनको अभी हमने पहले भी देखा था। और ये जो राष्ट्रीय जलमार्ग है, राष्ट्रीय जलमार्ग अधिनियम 2016 द्वारा 106 नए राष्ट्रीय जलमार्ग जो है वो प्रस्तावित हैं। अब कुल राष्ट्रीय जलमार्गों की संख्या की बात करें तो 111 हो गई है, जिनकी टोटल लंबाई बीस हज़ार दो सौ पचहत्तर दशमलव पाँच किलोमीटर है। अगले पॉइंट की बात करें तो गंगा नदी में या फिर गंगा नदी के प्रयागराज से हल्दिया तक के भाग को राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक घोषित किया गया है। इसकी स्थापना 1986 में की गई थी और कुल लंबाई की बात करें तो ये 1620 किलोमीटर की और ये देश का सबसे लंबा आंतरिक जलमार्ग है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि राष्ट्रीय अंतर्देशीय नौवहन संस्थान, ये पटना में लोकेटेड है, ज़रूर याद रखिएगा। इसकी स्थापना फरवरी 2004 में की गई थी। इसके बाद अगला पॉइंट यहाँ पर है कि भारत के प्रमुख शिपयार्ड में गार्डन रीच जो कि कोलकाता का है, पश्चिम बंगाल, हिंदुस्तान शिपयार्ड जो कि विशाखापट्टनम इसको बोला जाता है, इसके अलावा आंध्र प्रदेश, मझगांव डॉक्स मुंबई का और महाराष्ट्र तथा कोचीन शिपयार्ड कोचीन शिपयार्ड यानी कि कोचीन, ये केरल में लोकेटेड है, ठीक है। सो, इसके साथ ही आज के इस वाले सेशन को अब यहीं पर हम एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम आगे कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देखेंगे जिसमें हम लोग बात करेंगे किसकी, वायु परिवहन की। तो अभी तक हमने जल परिवहन से रिलेटेड सारी चीज़ें यहाँ पर कवर अप कर ली है, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि अपकमिंग जो वीडियोज़ हों उसके नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। सो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much, have a nice day, bye bye.